नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा. इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि लिूलिपेक्स क्रीम का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. लिूलिपेक्स क्रीम को कैसे लगाना चाहिए और लिूलिपेक्स क्रीम की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं? और यह भी डिसकस करेंगे कि लिूलिपेक्स क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. लिूलिपेक्स क्रीम एक एंटी फंदल दवा है। लिूलिपेक्स क्रीम का उप्योग फंदल इंफेक्शन होने पर किया जाता है। तवचा पर फंदल इंफेक्शन होने पर तवचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और तवचा में जखम आदी लक्षन दिखाई देने लगते हैं।, इसके अलावा fungal infection होने पर त्वचा पर पप्री जमना। त्वचा का पप्री बन कर उतरना। त्वचा में दरारे होना। त्वचा का कुछ हिस्सा सफेध वन नरम होना आधी लक्षन भी fungal infection होने पर हो सकते हैं। Fungal Infection शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है. Fungal Infection नाखुनों और जांगों में भी हो सकता है. इसलिए नाखुनों और जांगों के Fungal Infection को ठीक करने के लिए भी Dr. Lulipax Cream को लगाने की सला दे सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की Lulipax Cream को कैसे लगाना recommended होता है. Lulipax Cream को लगाने से पहले आपको अपने हाथों और प्रभावित एरिया को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए. और हाथों वह प्रभावित एरिया को अच्छी तरह सुखाने के बाद Lulipax Cream की एक पतली लेयर प्रभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हलके हाथ से फैला कर लगानी चाहिए. और Lulipax Cream को ज्यादा रगड कर नहीं लगाना चाहिए. Lulipax Cream को लगाने के बाद आपको अपने हाथों को साबुन की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए. ताकि इनफेक्शन दूसरी जगह पर ना फैले. ज्यादातर व्यक्तियों को Dr. Lulipax Cream को दिन में एक ही बार लगाने की सलाह देते हैं. Dr. Lulipax Cream को एक सब्ता से लेकर दो सब्ता तक लगातार लगाने की सलाह दे सकते हैं. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले. अब हम डिसकस करेंगे कि Lulipax Cream की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं. वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Lulipax Cream की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में लिूलिपेक्स क्रीम की वज़े से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे तवचा में जलन, तवचा में खुझली, तवचा में रैडनेस, तवचा में सूजन और तवचा की एक पतली लेयर पपड़ी बनकर उतर सकती है. अगर आपको लिूलिपेक्स क्रीम को लगाने के बाद तवचा में बहुत तेज खुजली, जलन, तवचा पर सूजन, तवचा पर रैडनेस, तवचा पर रैशेस या तवचा पर छाले होना और तवचा पर सुई चुबने जैसी समवेदना ज्यादा होती है, या ऐसा कोई ल लगातार बना रहता है, तो ये लक्षन लिूलिपेक्स क्रीम की वज़े से एलरजी होने पर भी हो सकते हैं, यदि आपको लिूलिपेक्स क्रीम को लगाने के बाद ऐसा कोई लक्षन लगातार बना रहता है, तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, अब हम डिसकस करेंगे कि लिूलिपेक्स क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। फंदल इन्फेक्शन एक व्यक्ती से दूसरे व्यक्ती को फैल सकता है। इसलिए जब तक फंदल इन्फेक्शन अच्छी तरह से ठीक न हो जाए। तब तक संक्रमित व्यक्ती के कपडों और शारिरिक संपर्क में आने से बचना चाहिए। लिूलिपेक्स क्रीम को आख, नाख, मौ और वजाइना के अंदर लगाना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए लिूलिपेक्स क्रीम को आख, नाक, मो और वजाइना के अंदर नहीं लगाना चाहिए। अभी इसके बारे में परियाप्ट डेटा अवेलेबल नहीं है कि लिूलिपेक्स क्रीम प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादातर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को लिूलिपेक्स क्रीम को ना लगाने की ही सलाह देते हैं। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को लिूलिपेक्स क्रीम को लगाने की सला दे सकते हैं। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका लिूलिपेक्स क्रीम से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।